तो भाई कल 30 मई को स्नोफॉल हुई है Rohtang pass में और हैवी स्नोफॉल हुई है गाइस। ये उसके बाद की वीडियो है, यानी कि आज 31 मई की ये वीडियो है। आप लोगों की कमेंट है कि हम सस्ते बजट में Rohtang pass कैसे पहुंच सकते हैं। आज आपको एक आइडिया बताऊंगा, क्योंकि भाई देखो शेयर टैक्सी जाती नहीं Rohtang pass, और टैक्सी के जो रेट चल रहे हैं सात हज़ार आठ हज़ार, मतलब थोड़ा हाई चल रहे हैं क्योंकि क्राउड भी बहुत ज़्यादा है। तो मैं आपको एक चीज़ बता दूंगा आज इस वीडियो के अंदर, आप बने रहना।
ये भी देख लो एक बार, ये देखिए, ये मैं बर्फ़ से हाथ से हटा रहा हूँ, ये देखिए यहाँ से नीचे ब्लैक है क्योंकि ये कल तक की बर्फ़ थी, ठीक है। ये देखिए आप, ये ये देखना आप, ये देखिए यहाँ पे नीचे ब्लैक है अब।
और अगर भाई आपको Manali के अंदर बजट होटल वगैरह की कोई दिक्कत आ रही हो ना, तो एक नंबर दे रहा हूँ, आप इनको कॉल कर लेना, मेरा नाम बता देना, ठीक है। आपको सर्विस भी अच्छी मिलेगी और बजट में एक होटल भी अच्छा मिल जाएगा, क्योंकि सीजन का टाइम है। तो भाई क्राउड के लिए जो बंदे पूछ रहे थे कितना क्राउड है, तो आप लोग देख सकते हैं ये मॉल रोड की वीडियो है। इसीलिए भाई रेट ना हर चीज़ के एकदम हाई हो चुके हैं, क्योंकि सीज़न का टाइम है, गर्मी पड़ रही है और यहाँ पे पड़ रही है Manali में बर्फ़, पब्लिक आ रही है बहुत ज़्यादा, तो इसलिए हर चीज़ के रेट भी महंगे हो चुके हैं गाइस। काफ़ी आप लोगों के क्वेश्चन है कि हम अपने एक से दो साल के बच्चे को लेके जा सकते हैं क्या Rohtang pass, तो Manali तक आप लोग ले जा सकते हैं, कोई प्रॉब्लम नहीं है। लेकिन मैं Rohtang pass के लिए आपको मना करूंगा भाई, अपने बच्चों को Rohtang pass ना लेके जाएं, क्योंकि हाई एल्टीट्यूड वाली वो जगह है, कब मौसम चेंज हो जाता है कुछ नहीं पता। आप लोग समझ सकते हैं तीस मई को बहुत ज़्यादा हैवी स्नोफॉल हुई है वहाँ पे। तो गाइस आपको मैं बता दूं कि आप वहाँ पे ना सस्ते बजट में कैसे पहुँच सकते हैं। जो काफ़ी कमेंट करते हैं भाई बंदे के हम बाइक से जा सकते हैं क्या, तो क्यों बाइक तो जाना अलाउ नहीं है ऊपर, टैक्सी मतलब आप अपनी कार से ही जा सकते हैं, फोर व्हीलर से जा सकते हैं, टू व्हीलर अलाउ नहीं करते ऊपर की साइड। तो कुछ बंदे भाई ऐसे हैं जिनका भाई बजट भी नहीं है लेकिन Rohtang pass भी जाना है, तो एक अल्टो जो कार होती है ना उसमें चार बंदे अलाउ होते हैं, ठीक है। तो आप अगर दो बंदे हो तो दो कोई और मतलब शेयर कर सकते हो। इस वीडियो की कमेंट में ही ना आप एक अपना अच्छा सा कमेंट छोड़ सकते हो, कोई बंदा आपके साथ शेयर करना चाहेगा, सेम डेट आपकी होगी तो वो आपको कमेंट में रिप्लाई कर देगा। ये आइडिया है, क्योंकि ऐसा बंदे काफ़ी कर रहे हैं मेरी वीडियो के कमेंट में भाई, क्योंकि उनको सस्ता पड़ जाता। मान लीजिए सात हज़ार की टैक्सी बुक हो रही है अल्टो, अब दो बंदे आप और दो बंदे कोई और हैं, तो वो शेयर कर रहे हैं, आपस में मिल रहे हैं अपना जाके वहाँ Manali और अपना एक हिसाब से जा रहे हैं। पैंतीस पैंतीस सौ रुपये उनके लग रहे हैं, यानी कि थर्टी फाइव हंड्रेड दो बंदों के, थर्टी फाइव हंड्रेड दो बंदों के। डिवाइड अगर आप चार से कर देंगे तो बहुत कम में आप लोग जा सकते हैं। और नंबर मैंने टैक्सी के दे दिए भाई, इनको कोई आपदा नहीं है, आप शेयर करके जाओ या कैसे भी जाओ, आप चार जाओ या दो जाओ या तीन जाओ, अल्टो गाड़ी में चार बंदे अलाउ, तो आप लोग ऐसे ईजिली मतलब पहुँच सकते हो सस्ते बजट में। तो कमेंट बॉक्स ओपन है, अगर आप शेयर करना चाहते हो तो कमेंट कर सकते हो भाई, मैं पिन कर दूंगा, सारे बंदे उसी में पहुँच जाना अपना। और भाई कुछ कमेंट आई थी पिछली वीडियो पर कि हम साढ़े पाँच बजे निकले तो हमें बहुत जाम मिला, आपने बोला चार घंटे में पहुँच जाएंगे। तो मैं हर वीडियो में चीख चीख के बता रहा हूँ आप लोगों से, मेरे भाइयों, मेरी बहनों, मेरे बच्चों, मेरे बालकों, कि यार आप लोग तीन बजे निकलेंगे तो आप गुलाबा बैरियर जो है ना वहाँ पे चेक पोस्ट पे आप सबसे आगे खड़े होंगे। मैं मैं Rohtang pass जाके आया हूँ, तीन बजे निकलता भाई कोई जाम नहीं मिलेगा आपको, कुछ भी नहीं मिलेगा। लेकिन आप पाँच बजे, चार बजे, भाई साढ़े तीन बजे भी निकलेंगे तो बहुत जाम मिलेगा आपको। जितना जल्दी आप पहुँचेंगे ना गुलाबा बैरियर पे आपको कोई जाम नहीं मिलेगा, बहुत इंजॉय करेंगे आप अपनी ट्रिप को। अगर आप चार बजे के बाद निकलेंगे तो गाइस फिर अपनी कोई गारंटी नहीं है भाई, क्योंकि जाम लग जाता नीचे तक बहुत, और इतना जाम लग रहा है ना आप सोच भी नहीं सकते। चार चार किलोमीटर पीछे तक गाड़ी खड़ी है, चार पाँच पाँच घंटे तक जाम लग रहा है। तो भाई टेंशन लेने की जरूरत नहीं है, अगर आप पाँच बजे में निकलते हैं तो भी आप लोग पहुँच जाएंगे भाई, कोई दिक्कत नहीं। लेकिन आपको थोड़ा सा जाम का सामना करना पड़ेगा। आप तीन बजे निकलते तो सुबह आठ बजे तक Rohtang pass पहुँच जाएंगे, आप सुबह पाँच बजे निकलते तो आप बारह एक बजे तक पहुँचेंगे। बस इतना ही फ़र्क है, आपको थोड़ा जाम झेलना पड़ेगा, लाइनें लग जाती है नीचे तक, क्योंकि जो गुलाबा बैरियर है मैंने पिछली वीडियो में बताया था, आप लोग चेक कर लेना। वहाँ नंबर के हिसाब से फिर गाड़ियाँ जाती है, जो पहले नंबर पर खड़ी हो गई आगे चेक पोस्ट पर वो पहले ही जाएगी, फिर उसके पीछे जो होंगी जो होंगी ऐसे जाएंगी। और भाई एक ये तो जाम की बात थी, एक बात और कि आप लोग अब आ रहे हो जून में भी तो आपको आपको काफ़ी स्नो मिल जाएगी भाई, क्योंकि जो धीरे धीरे मेल्ट हो रही थी ना वो फिर से बढ़ चुकी है, क्वांटिटी ज़्यादा हो चुकी है। तीस मई को बहुत ज़्यादा हैवी स्नोफॉल हुई है। बंदे मतलब कमेंट कर रहे हैं पिछली वीडियो पे कि हम फंस गए थे और क्या पता नहीं क्या क्या लिखा उन लोगों ने कि भाई बंदे रो रहे थे वहाँ से निकलने के लिए, इस तरीके से काफ़ी चीज़ें, क्योंकि हैवी स्नोफॉल कुछ ज़्यादा हुई, जो अपने बच्चों को लेके गए थे खास करके उनके लिए उन्होंने कमेंट किए पिछली वीडियो पे, तो अच्छी कमेंट की है भाई। आप दो साल के बच्चे को क्यों लेके जाएंगे Rohtang pass, हाई एल्टीट्यूड वाली जगह है, कब मौसम चेंज होता है हम भी हमें भी नहीं पता, किसी को नहीं पता गाइस। तो आप अपने ऐसे बच्चे को लेके जाएं जो आपसे बता सके कि मम्मा मेरे को ये प्रॉब्लम हो रही है, मेरे को इस चीज़ में दिक्कत हो रही है। और जो बच्चा बोल ही नहीं सकता आप उसको Rohtang pass ले जाने की बात करेंगे तो गलत है गाइस, बिल्कुल मत लेके जाना, आप Manali तक ही लेके जाना। और भाई प्राइवेट गाड़ी अपनी सीएनजी वाली आप लोग नहीं लेके जा सकते। अगर आपकी सीएनजी प्लस पेट्रोल है तो आप उसको पेट्रोल पे लेके जा सकते हैं, ठीक है। सीएनजी वाली का तो परमिट आपको मिलेगा भी नहीं गाइस। परमिट अगर आप ऑनलाइन लेते हैं तो आपको पेट्रोल और डीजल, तो जो डीजल वाली गाड़ियाँ चार सौ गाड़ियाँ डीजल वाली जा रही है पर डे, और जो पेट्रोल वाली गाड़ियाँ ना वो एट हंड्रेड आठ सौ गाड़ियाँ वो जा रही है रोज़ की। जो गाड़ियाँ है ना गाइस ऊपर जो जा रही है, जो मतलब टैक्सी हो या फिर प्राइवेट कार हो, टोटल बारह सौ गाड़ियाँ भेज रहे हैं, छोड़ रहे हैं ऊपर की तरफ। इससे ज़्यादा नहीं जा रही, इससे कम भले से चली जा सकती है, लेकिन इससे ज़्यादा तो नहीं भेज रहे। टोटल बारह सौ गाड़ियों को परमिट मिल रहा है पर डे का। तो गाइस मैंने आप लोगों को बता दिया है शेयरिंग के ऑप्शन में आप सस्ते में कैसे जा सकते हैं। आप कमेंट अपनी छोड़ सकते हैं कमेंट बॉक्स में कि दो बंदे भाई हमें कोई रिप्लाई करो, हमें अगर दो बंदे कोई और भी हैं तो, तो आपको ऐसे सस्ता पड़ जाएगा, क्योंकि एच आर टी सी वाली बस भी नहीं जा रही है। और जो कमेंट करके बंदे पूछ रहे हैं बारह लच्छा हम जाएं या Rohtang pass जाएं, तो अभी Rohtang pass में काफ़ी स्नो मिलेगी। बारह लच्छा के लिए आप टैक्सी बुक करेंगे तो बारह पंद्रह हज़ार रुपये लेगी अल्टो अल्टो गाड़ी। तो अभी Rohtang pass ही चले जाओ, वहाँ भी आपको काफ़ी स्नो मिल जाएगी, क्योंकि वहाँ पे ना बर्फ़ कल भी पड़ गई है तीस मई को, काफ़ी बर्फ़ आप लोग देख सकते हैं। सारा नज़ारा Rohtang pass का है ये, After Snowfall, यानी कि स्नोफॉल के बाद का ये देख सक-, देख सकते हो आपके कैसे, कैसा हो रहा है। अभी जीरो पॉइंट आ गए गाइस, तो बस यही था व्लॉग आज का। जैसे जैसे अपडेट रहेगी आप सब्सक्राइब कर लेना, मैं आगे आपको सारी अपडेट देता रहूँगा भाई जितना मेरे से होगा। बाकी मिलता हूँ मैं किसी नेक्स्ट व्लॉग में, तब तक के लिए अपना ख्याल रखें। जो नंबर दिए मैंने टैक्सी वाले, आप उनको कॉल कर सकते हैं, जो होटल के लिए नंबर दिया उनको कॉल कर सकते हैं, बेस्ट बंदे। फिर मिलते हैं गाइस नेक्स्ट व्लॉग में।